आजकल क्योंकि kanji का सीज़न है तो मैंने सोचा आपको ओरिजिनल तरीके से kanji बनाने सिखाती हूँ, क्योंकि बाज़ार की जो kanji होती है वो इंस्टेंट बनी होती है, उन्हें बॉयल किया होता है, लेकिन ओरिजिनल और नेचुरल तरीका ये नहीं है। मैं आपको बताती हूँ कि हमने kanji कैसे बनानी है। ये मैंने हाफ़ के जी काली गाजरें ली हैं, इनको अच्छी तरह से धो लिया है और अब मैं काटने लगी हूँ। इस तरह हमने गाजरों को लंबा काटना है, बहुत ज़्यादा मोटी नहीं रखनी क्योंकि उनको फिर गलने में जो है, उनको सॉफ्ट होने में ज़्यादा टाइम लग जाएगा। बस इतनी ही हमने मोटी और इसको इस तरह रखना है, आप अपनी मर्ज़ी से इतना काट लें। kanji बनाने का बड़ा ख़ास इंग्रेडिएंट है ये राई है। ये देखिए इस तरह ये छोटे बारीक दाने हैं, आपको मार्केट से बहुत आसानी से मिल जाएगी और ये साबुत हैं अभी, लेकिन हमने इसको कुंडी में पीसना है क्योंकि हमने मशीन में इसलिए मैं नहीं पीस रही क्योंकि इसका हमने बहुत बारीक इसको पाउडर ही बनाना। वैसे तो मस्टर्ड पाउडर बाज़ार से मिल जाता है, लेकिन हमने पाउडर यूज़ नहीं करना, इसको हमने कूटना है। ये देखिए राई को मैंने इस तरह पीस लिया है और इस अपनी आसानी के लिए आप इसको ग्राइंडर में भी पीस सकते हैं, लेकिन मुझे इस तरह ट्रेडिशनल तरीके से पीसना ज़्यादा पसंद है। ये देखिए इसको इतना ही आपने बारीक पीसना है। kanji डालने के लिए हमें मिट्टी का बर्तन चाहिए। ये देखें ये मिट्टी का एक बड़ा सा मर्तबान है और ये हमें मिट्टी का बर्तन रोगनी चाहिए। अब मैं इसमें पाँच लीटर पानी डाल रही हूँ। पानी की कोई क्वांटिटी जो है वो फिक्स नहीं है, आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं, कम भी डाल सकते हैं। पानी डालने के बाद अब हमने इसमें सारी गाजरें डाल देनी है। काली गाजरें इसमें आप डाल दें। पाँच से छः टेबल स्पून जो हमने राई को पीसा है वो भी इसमें डाल दें। वन टेबल स्पून इसमें नमक जाएगा। टू टेबल स्पून इसमें सुर्ख मिर्च शामिल करूँगी मैं, क्योंकि kanji जो है वो काफ़ी स्पाइसी लोग पीना पसंद करते हैं, तो ये आपकी मर्ज़ी है। आपने अगर ज़्यादा स्पाइसी नहीं पीनी थोड़ी कम कर लें, ज़्यादा स्पाइसी पीनी है तो मिर्चें थोड़ी और भी शामिल कर सकते हैं। और अब इसको हमने अच्छी तरह से मिक्स कर देना है, हिला लें। नमक और मिर्च आप अपने लिहाज से भी डाल सकते हैं। नमक अभी मैंने कम डाला है क्योंकि वो बाद में भी शामिल किया जा सकता है। और अब इसको हम कवर करके किसी गर्म जगह पे यानी अपने किचन में ही रखेंगे और तीन दिन के बाद बड़ी ज़बरदस्त kanji तैयार हो जाएगी। आज तीसरा दिन है और ये देखें kanji बिल्कुल तैयार हो चुकी है। कलर बड़ा ज़बरदस्त निकल आया है, टेस्ट भी बड़ा अच्छा इसका हो गया और गाजरें वो भी सॉफ्ट हो गई हैं। तो चलिए मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। ये चेक करें कितना ज़बरदस्त इसका कलर है, बहुत ही मज़ेदार, बहुत टेस्टी है ये, खट्टी और स्पाइसी। ये आपकी मर्ज़ी है, अगर आप थोड़ा सा काला नमक इसमें शामिल करके पीना चाहें तो पी लें। बाज़ार की जो इंस्टेंट kanji है उससे कहीं ज़्यादा मज़ेदार और टेस्टी है, क्योंकि वो बॉयल करके बनाई जाती है फौरी तौर पर सेल करने के लिए, लेकिन ओरिजिनल और ट्रेडिशनल तरीका kanji तैयार करने का यही है। और ये देखिए साथ में मैंने गाजरें भी निकाल ली हैं। गाजरें जो हैं वो काफ़ी सॉफ्ट हो गई हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें।